नमस्कार दर्शकों, आप सभी का क्रिएटिव कार्तिक चैनल पर एक बार फिर से स्वागत है। आज आप और मैं, हम संस्कृत सैमुषी पुस्तक कक्षा नौ के पाठ चार कल्पतरु, इस पाठ को मैं आपको हिंदी में अनुवाद करके दूंगा ताकि आप इस पाठ को अच्छी तरह से समझ सकें। चलिए शुरू करते हैं। सर्वरत्न भूमियाः नगेंद्रः। इस सेंटेंस का मतलब हुआ है हिमवान नाम का एक सर्वरत्न भूमि नगेंद्र, यानी कि नगेंद्र का मतलब होता है नग जमा इंद्र, यानी कि नग यानी होता है पहाड़ और इंद्र यानी कि राजा। तो एक ऐसा पहाड़ जो कि सर्वरत्न भूमि, जिसकी सर्वरत्न भूमि है, और वह कौन है? नगों का राजा यानी कि पहाड़ों का राजा हिमवान है। तस्य सानोः उपरि विभाति कंचनपुरम नाम नगरम, और उस पहाड़ के ऊपर एक कंचनपुर नाम का नगर भी स्थित है। तत्र जीमूतकेतुः इति श्रीमान विद्याधर पतियः वसति स्म, यानी कि वहाँ पर जीमूतकेतु नाम के एक श्रीमान व्यक्ति, एक बहुत अच्छे व्यक्ति, विद्याधरपति यानी कि बहुत ही ज्ञानी व्यक्ति रहते थे। तस्य गृहोद्याने कुलक्रमागतः कल्पतरुः स्थितः, और उनके गृहोद्याने यानी कि घर के उद्यान में, घर के बगीचे में, कुल क्रमागतः यानी कुल के क्रम से आया हुआ, यानी कि उनका जो पुश्तैनी, जिसे हम बोलते हैं पुश्तैनी चीज़, जैसे कोई हमारे परदादा दादा की जो चीज़ होती है जो हमारे दादाजी के पास होती है, फिर पिताजी के, फिर हमारे पास होती है, तो उसको कुल क्रमागतः बोलते हैं। यानी कि कोई ऐसी चीज़ जो हमारे बड़े बुज़ुर्गों के पास हो और वह चीज़ हमारे पास भी इसी फैमिली चेन से आ जाए। तो उस राजा के घर के उद्यान में, घर के बगीचे में इसी प्रकार एक पुश्तैनी कल्पतरु स्थित था। स राजा जीमूतकेतुः तम कल्पतरुम आराध्य, यानी वो राजा जीमूतकेतु उस कल्पतरु की सदा ही आराधना करता रहता था। तत्प्रसादात यानी कि उस कल्पतरु के प्रसाद रूप में च बोधि सत्वांश संभवम जीमूतवाहनम नाम पुत्रम प्राप्नोत्, और उसी कल्पतरु के जो वो उसके निमित्त भक्ति करता था, उससे उसकी आराधना करता था, तो उससे कल्पतरु से उस राजा जीमूतकेतु को बोधिसत्वांश, यानी कि बोधिसत्वांश हम कहते हैं जिसको सब प्राणियों पर दया हो, सब प्राणियों से प्रेम हो, ऐसे व्यक्ति को बोधिसत्व कहते हैं। और बोधि सत्व तो नहीं कहते, बोधि कहते हैं तो उस ऐसा उसको एक पुत्र प्राप्त हुआ जिसमें बोधिसत्वांश था, यानी कि वह जो उसका पुत्र था वह सब प्राणियों पर दया रखता एवं सबसे प्रेम करने वाला ऐसा एक पुत्र जिसका नाम जीमूतवाहनम था। सः जीमूतवाहनः महान दानवीरः सर्वभूतानुकंपी च अभवत्। अब हमें यहाँ पर जीमूतवाहन की विशेषताएं बताई गई हैं। तो जीमूतवाहन कैसा था? वह महान था, दानवीर था। महान दानवीर था यानी कि वो बहुत दान पुण्य करता था, इसलिए महान दानवीर था। और च यानी कि और सर्वभूतानुकंपी यानी कि उसको सब प्राणियों उसके उसको सब प्राणियों पर, यानी इस शब्द में दो तीन शब्द जुड़े हैं। कौन कौन से? सर्व, भूत, जमा, अनुकंपी, यानी कि अनुकंपी नहीं, सर्वभूतान जमा अनुकंपी, यानी कि बताया जा रहा है कि उसको सभी प्राणियों के ऊपर भी अनुकंपा वह रखता था। तस्य गुणैः प्रसन्नः स्वसचिवैश्च प्रेरितः राजा कालेन संप्राप्त यौवनं तम यौवराज्य अभिषिक्तवान। यानी कि उसके किसके? जीमूतवाहन के इन्हीं गुणों से प्रसन्न होकर तथा स्व सचिवैश्च प्रेरितः राजा, यानी कि उसके जो स्व सचिवैश्य थे, यानी कि जो उनके जो मंत्री वगैरह थे उनसे प्रेरित होकर राजा ने समय आने पर संप्राप्त यौवनम, यानी कि जब जीमूतवाहन को यौवन यानी कि जब उसका जवानी का टाइम आ गया, तब यौवन जब उसको प्राप्त हो गया, तम यौवराज्य अभिषिक्तवान, यानी कि तब राजा जीमूतकेतु ने जीमूतवाहन का यौवराज स्वरूप राजकुमार बना दिया, अभिषिक्तवान। कदाचित हितैषिणः पितृमन्त्रिणाः यौवराज्य स्थितं तं जीमूतवाहन उक्तवन्तः। यानी कि कदाचित यानी कि जो हितैषिणः यानी कि जो हितैषी होते हैं और पितृमंत्रिणाः यानी कि जो पितृ के मंत्री, यानी कि अब हम जीमूतवाहन के रूप से की नेत्रों की तरफ से देख रहे हैं। तो जो जीमूतवाहन के जो पिता के मंत्री थे, क्योंकि उनके जीमूतवाहन के जो पिता थे वह तो राजा थे, तो उन राजा के जो मंत्री थे, तो इसलिए यहाँ पे पितृमंत्रिणाः शब्द का प्रयोग करा गया है। और जो राजा के हितैषी थे, यानी कि जीमूतवाहन के पिताजी के जो हितैषी थे, उन्होंने जीमूतवाहन से कहा, युवराज योऽयं सर्वकामदः कल्पतरुः तवोद्याने तिष्ठति स तव सदा पूज्यः। यानी कि ही युवराज, यहाँ पे युवराज से हम यहाँ से यहाँ पर युवराज शब्द उन सभी मंत्री एवं हितैषियों ने जीमूतवाहन को संबोधित करा है और कहा, य ओयम यानी कि आपके यहाँ पर सर्वकामदः यानी कि सर्वकामदः यानी कि सर्वजमा कामदः यानी कि सारी कामनाओं को पूरा करने वाला कल्पतरु तव उद्याने आपके उद्यान में तिष्ठति है, स तव सदा पूज्यः और आप सदा ही उसका उसको आप सदा ही पूजनीय माने, यानी कि सदा ही उसको रिस्पेक्ट करें और वह आपके लिए बड़ा ही पूज्य है। अस्मिन् अनुकूले स्थिते सति शक्रो अपि अस्मान् बाधितुं न शक्नुयात् इति। यानी इस लाइन का अर्थ हुआ कि वह कह रहे हैं, जो हितैषी एवं जो मंत्री हैं वह युवराज से कह रहे हैं कि अस्मिन् अनुकूले स्थिते सति शक्रो अपि अस्मान् बाधितुं न शक्नुयात् इति। यानी कि आ, ये जो आ, आपके पास ये जो कल्पतरु है यह सारी आपकी इच्छाओं को पूर्ण कर देता है और ये आपके पास है, इसलिए इंद्र भी शक्र, शक्र यानी कि इंद्र और अपि यानी कि इंद्र भी आपका कुछ हमें बाधितुम यानी कि हमारे किसी भी कार्य में बाधा उत्पन्न नहीं कर सकता, हमें परेशान नहीं कर सकता। ऐसा क्यों कि यहाँ पे इंद्र का वर्णन करा गया है कि वह क्यों परेशान करेगा, आपके मन में यह विचार अवश्य आ रहा होगा। तो इसका ये बड़ा ही सरल सा उत्तर है कि उस, क्योंकि ये तो एक फिक्शनल स्टोरी है, तो इसके अंदर और ये शायद पुराने किसी समय में लिखी गई होगी, तो इसलिए पहले लोक मान्यता के अनुसार इंद्र जो थे वह सब प्रकार से, यानी कि सब प्रकार से वो क्या करते थे कि जो भी बहुत दानी व्यक्ति होते थे, जो भी बहुत पूजा पाठ करते थे, उन सभी का जो है काम खराब करने के लिए कुछ ना कुछ करते रहते थे। तो इसलिए यहाँ पे इस लाइन का प्रयोग हुआ है कि इंद्र भी आपका कुछ नहीं कर सकते जब तक आपके पास यह सभी कामनाओं को पूर्ण करने वाला कल्पतरु स्थित है। एतत् आकर्ण्य जीमूतवाहनः अचिन्तयत्, यानी कि वहाँ पर आकर जीमूतवाहन ने चिंतयत यानी कि वह सोचने लगा मन में, अहो ईदृशम अमरपादपं प्राप्यापि पूर्वैः पुरुषैः अस्माकं तादृशं फलं किमपि न प्राप्तम्। यानी कि अहो ईदृशम इस अमर पादपम यानी कि अमर पादपम यानी कि अमर पौधा, अमर पौधा कौन सा? कल्पतरु, जो कभी मर नहीं सकता ऐसा पौधा को प्राप्त कर कर पूर्वैः पुरुषैः यानी कि पूर्व पुरुष यानी कि वह, क्योंकि अभी हमने पढ़ा था कि ये कल्पतरु जीमूतकेतु राजा को उसके कुल क्रमागता है यानी कि उसके पूर्व जो बड़े बुजुर्ग थे पुर, पुरखों से मिला था। तो वो यही सोच रहा था जीमूतवाहन कि जो हमारे पुर, जो हमें ये वृक्ष हमारे पुरखों से मिला है तो उनके पास जब ये वृक्ष था तो उनको ऐसा तो कोई खास फल प्राप्त नहीं हुआ, किंतु केवलम कैश्चिदेव कृपेण कश्चिदपि अर्थः अर्थितः, यानी कि उन्होंने तो बस इसको कुछ अर्थ यानी कि धन पैसा प्राप्त करने के लिए ही इसको इसका प्रयोग करा होगा। तदहम अस्मात् कल्पतरोः अभीष्टं साधयामि इति, यानी कि मैं इस कल्पतरु से केवल वही ही मांगूंगा जो मेरे को जिस चीज़ की आवश्यकता होगी, इति यानी कि वो ऐसा सोचता है। एवं आलोच्य सह पितुः अंतिकम आगच्छत, यानी कि वह यही सोचकर जो अभी हमने यह सोचा कि मेरे हमारे जो पुरखों ने जिनके पास ये कल्प वृक्ष था, कल्पतरु था, तो उन्होंने इसका प्रयोग तो केवल धन पाने के लिए ही करा होगा और मैं अब इस वृक्ष से कुछ ऐसा मांगूंगा जिसकी मुझे आवश्यकता होगी और जो मेरे काम में आएगा। ऐसा सोचते हुए मन में विचार करते हुए वह अपने पितुः अंत का अंतिकम आगच्छत यानी कि उनके पास अपने पिताजी के पास आया। आगत्य च सुखमासीना पितरम एकांते न्यवेद्यत, यानी कि तब उसने उनके पास, अपने पिताजी के पास आकर आराम से बैठकर एकांत में, यानी कि जब कोई नहीं था तब एकांत में अपने पिता से कहा, तात त्वं तु जानासि एव यदस्मिन् संसारसागरे अशरीरम् इदं सर्वं धनं वा, वा वीचीवत् चंचलम। यानी कि तात तात वो कह रहा है अपने पिताजी को संबोधित करते हुए तात, यानी कि हे पिताजी, त्वम तो जानासि, यानी कि आप तो जानते हैं, एव यदस्मिन यानी इस संसार सागरे, यानी कि यहाँ पे उपमा अलंकार का प्रयोग हुआ है, संसार सागरे यानी कि इस संसार के सागर में आशरीरम हमारा शरीर, इदम सर्वम धनम वीचीवत चंचलम यानी कि जो धन प्राप्त करने के लिए बड़ा ही चंचलित रहता है। एकः परोपकार एव अस्मिन् संसारे अनश्वरः, यानी कि पहले तो वो कहता है कि हमारा शरीर धन प्राप्त करने के लिए चंचलित रहता है और तब भी वह, क्योंकि वह तो नश्वर है, तो वह नष्ट हो जाता है। एकः परोपकार एव अस्मिन् संसारे अनश्वरः, यानी कि इस संसार में केवल परोपकार ही है जो अनश्वर है, जो कभी नष्ट नहीं होता। यो युगांत युगांत पर्यंतम यशः प्रसूते, यानी कि जब तक जब तक युग युगांत पर्यंतम का मतलब है कि आपको पता होगा कि युग चार तरीके होते हैं, सतयुग, द्वापर युग, त्रेता युग और कलयुग। तो वो कह रहा है कि युगों के ख़त्म होने तक, यानी कि जब तक ये सृष्टि चल रही है तब तक परोपकार ही हमारा यश, यश यानी कि कीर्ति, यश, ये सब फैलाता है। कौन? परोपकार। तद अस्माभ्यः ईदृशम ईदृशः कल्पतरुः किमर्थं रक्ष्यते, यानी कि तो फिर हम जब हमारा परोपकार ही हमारे यश को बढ़ाता है, जब तक ये पूरी सृष्टि है तो हमारा जो परोपकार है वही ही रहता है, तो हम फिर इस कल्पतरु की क्यों रक्षा करते हैं, मतलब हमें इस कल्पतरु की क्या आवश्यकता है, ऐसा वह अपने पिताश्री से पूछता है। यैश्च पूर्वैर्यं मम मम इति अग्रहेण रक्षितः ते इदानीं कुत्र गताः, तेषां कस्यायां यस् अस्य वा केते, तस्मात् परोपकारै फलसिद्ध्यै तवद्याज्ञया इमं कल्पपादपम् आराधयामि।
यानी इस पूरे सेंटेंस का मतलब हुआ कि यश्च पूर्वर्यम मम मम इति आग्रहेण रक्षितः, यानी कि जो लोग कहते थे मम मम यानी कि ये मेरा है मेरा है, तो ते इदानीम कुत्र गता, तो वो जो कि हर बात पे ये मेरा है ये तेरा है या इसे ये सब मेरा है, ये ऐसे सोच रखने वाले व्यक्ति आखिर कहाँ चले गए। तेषाम कस्याम यानी कि वह कहाँ, वह आ, उनका यह पेड़ कैसा लगा, या अस्य वाक्यते या वह इस पेड़ के कैसे लगे। तस्मात् परोपकार एक फल सिद्ध्यै त्वदाज्ञा इमं कल्पपादपम आराधयामि, यानी कि इसलिए मैं अपने जीवन में केवल परोपकार नाम के एक फल के सिद्धि के लिए त्वद आज्ञा यानी कि आपकी आज्ञा से मैं इस कल्प कल्पपादपम आराध्यामि यानी कि इस कल्पतरु की आराधना करता हूँ। यानी कि वह कहता है कि जो लोग ऐसी सोच रखते थे कि ये मेरा है, यानी कि वो पहले तो जो कल्प वृक्ष था उससे सामान मांग कर फिर एक दूसरे में झगड़ा करते कि ये मेरा है ये मेरा है, तो वह अंत में तो वह सब चले गए और उनका कोई परोपकार भी नहीं हुआ, इसलिए वह किसी को याद भी ना रहे। तो वो कह रहा है कि मैं ऐसा नहीं चाहता, मैं तो परोपकार का ही एक ऐसा फल मांगता हूँ इस पेड़ इस वृक्ष से जो त, आपकी आज्ञा पाता हूँ और मैं इस कल्प वृक्ष से ऐसा फल मांगता हूँ, परोपकार नाम का एक फल सिद्ध करवाता हूँ और अब मैं इसकी आराधना करता हूँ। अथ पित्रा तथा इति अभयनुज्ञातः स जीमूतवाहनः कल्पतरुम् उपगम्य उवाच, यानी कि इस प्रकार से वह पिता की आज्ञा प्राप्त कर कर जीमूतवाहन कल्पतरु के पास जाकर उवाच कहता है, देव तव्य अस्मत्पूर्वेषाम् अभीष्टा कामाः पूरिताः तन्मैकः तन्मएकं कामं पूर्य पूर्य। यानी जीमूतवाहन ने पहले संबोधन करा कि देव, यानी वह कल्पतरु से कह रहा है कि हे देव, आपने हमारे पूर्वजों की सभी कामनाओं को पूरा करा है। तन मम एकम कामम पूर्य, यानी कि तो मेरी भी आप कृपया एक कामना पूरी कर दीजिए।
यथा पृथ्वीम अदरिद अदरिद्राम पश्यामि तथा करोतु देव। यानी कि वो कहता है कि जिस दृष्टि से मैं पृथ्वी को अदरिद्र यानी कि किसी को भी भिका, भीख मांगने वाला नहीं देखता, पूरी पृथ्वी में किसी को भी भीख मांगने वाला नहीं देखता, उसी प्रकार से कर दो। यानी कि वह कह रहा है कल्पतरु से कि आप ऐसा करो कि जितने भी प्राणी पृथ्वी पर हैं उन सभी को अदरिद्रता दो, यानी कि उन सभी की गरीबी मिटा दो। एवं वादिनी वादिनी, यानी कि जब तक वो बोल रहा था जीमूत वाहनी, जब तक ये बोल रहा था कौन, जीमूत वाहन जब तक बोल रहा था कल्पतरु से, तब तक कल्पतरु ने कहा तैक्तस्तवया एषो अहम यतो अस्मि, यानी कि यानी कल्प वृक्ष अब जीमूत वाहन से कहता है कि तूने मेरा त्याग कर दिया है, यानी कि जीमूत वाहन ने कल्पतरु से ऐसी इच्छा मांग ली जो आज तक कभी किसी ने मांगी ही नहीं थी, लगभग इम्पॉसिबल समान थी। तो इस बात पर कल्पतरु कहता है कि तुमने यह इच्छा मांग कर मेरा त्याग कर दिया है, यतो अस्मि यानी कि अब मैं यहाँ से जा रहा हूँ। इति वाक तस्मात् तरो उद्भूत, यानी कि ये कहकर ही वहाँ से वह वृक्ष गायब हो जाता है, चला जाता है। क्षणेन च स कल्पतरुः दिवं समुत्पत्य भुवि तथा वसूनि अवर्षत यथा न कोऽपि दुर्गत आसीत्। यानी कि क्षण में, कुछ ही देर में, कुछ ही मिनटों में कल्पतरु दिवों को प्राप्त कर कर पृथ्वी पर आया और उसने वसुनी अवर्षत, यानी कि वसु का मतलब होता है धन, पैसा, अवर्षत यानी कि वर्षा, यानी कि उसने कल्पतरु ने धन की वर्षा पृथ्वी पर करवा दी। क्यों करवा दी? ताकि कोई भी दुखी और दरिद्री न रहे। इस प्रकार से तत्स्तस्य जीमूतवाहनस्य सर्वजीना सर्व जीवानुकंप्या सर्वत्र यशः प्रथितम, यानी कि इस प्रकार से सब सब जगह पर हर हर एक कोने में, पृथ्वी के हर एक कोने में जीमूतवाहन की ये सभी जीवों के प्रति अनुकंपा का यश चारों ओर फैल गया। तो दर्शकों, इस प्रकार से हमारा यह पाठ संपूर्ण हुआ। अब मैं आपसे मिलता हूँ अगले संस्कृत के पाठ में। तब तक के लिए आप सभी लॉकडाउन का समय है, अपने घर पर रहें, सुरक्षित रहें। तब तक के लिए नमस्कार।